पूरा दिन प्रिवियस डे की रेंज के अंदर स्पेंड किया है और एक क्वाइलिंग काइंड ऑफ पैटन की फॉर्मिशन होती हुए दिकिया हम फॉर्धर सेशन में भी एक्सपेट कर रहे हैं कि रेंज 18.470 on the downside 18.570 on the upside continue रहेगी इस रेंज से अगर हम expand करते हैं तो फिर 18. 18.200 on the downside के टागेट रहेंगे लेकिन अगर breakout मिलता है तो 18.573 के ऊपर 18.650 जो इस डिस्टिब्यूटिव रेंज का हाई है यह हमारा टागेट रहेगा bank nifty ने भी entire session previous last hour के range के अंदर spend किया और एक coiling kind of pattern की formation है हम Monday भी expect नहीं कर रहे हैं कि 44.200 के ऊपर breakout मिलेगा या 43.700 के नीचे breakdown मिलेगा in case 43.700 के नीचे निकलते हैं तो 43.400 हमार टागेट रहेगा और 44.200 के ऊपर निकलते हैं तो distributive range का top 44.500 एक resistance देगा but overall 45.000 तक के target देखे जा सकते हैं stock to watch की series में जो stock up की वा लिस्ट में होना चाहिए वो है UBL का एक range की field breakout के बाद breakdown आता हुआ दिखाया और काफी weaker pullback के साथ range की boundary के पास closing आई है 14.45 के नीचे follow through move मिलता है तो shots initiate करना चाहिए target on the downside 14.20 तक के रहेंगे के बाद करते हैं